सोया बीन की कीमा जहां रिकॉर्ड कीमतों की ओर बढ़ रही है वही रूस यूक्रेन में शुरू हुई जंग और विश्व बजार में बढ़ती मांग के कारण रेट में तेजी की बढ़ोती हो रही है पिछले हफ़ते सोमवार को कीमतों में गिरावट देखी गई थी जिसके चलते किसान चिंतित थे हाला कि इस हफ़ते लातूर क्रिशी उपज मंडी समीती में सोयबीन के रेट 7200 रुपे पर हैं हाला कि लगतार दो दिन तक बजार समीतियों के बीच लेन देन बंद रहा इसलिए अब किसान सोच रहे हैं कि दो दिन में तस्वीर कैसी होगी बजार की वही क्रिशी विशेशग्यों का कहना है कि मौझूदा बढ़ते आवक का बजार दर पर कोई असर नहीं पड़ेगा ऐसा इसलिए है क्योंकि मांग से कीमत बढ़ रही है और इसके अलावा युद की स्तिती ने रूस से तेल आयात को प्रभावित भी किया है इसलिए घरेलू बजार में सोयाबीन की मांग बढ़ रही है लातूर जिले में सोयाबीन का प्रसंच टेल उतपादन करने वाली बड़ी संख्या में कमपनिया एपलेवल है यहां कमपनिया एक महीने के लिए प्रयाप्ट सोयबीन का भंडारन करती देती हैं और रोजाना खरीदी भी होती है इसके लिए सही तरीके से खरीदी केंदर भी बनाए गए हैं बजार में मौझूदा आवक का असर रेट पर पड़ेगा इसलिए आवक की परवा किये बिना स कीमते समान रहने की संभावना भी है सोयबीन जो 6,300 थी अब बढ़कर 7,200 रुपए हो गई है इसलिए किसानों को उमीद है कि रेट में और भी बड़ोतरी हो सकती है वहीं मंडी समीतियां पिछले दो दिनों से बन थी इसलिए दूसरे दिन सोयबीन की आवक भी बड़ी साल उत्पादन में गिरावट और बढ़ती मांग के कारण अंतराश्चे युद के कारण कीमतों में व्रिदी हो रही है विपारी का कहना है कि सोयबीन का भाव 7,200 रुपए अच्छा है और किसानों को बिक्री पर फैसला लेने में कोई आपती नहीं होनी चाहिए इस साल कि उत्पादन कम हो रहा था और रेट नहीं बढ़ रहे थे विपारियों ने भविश्वानी की है कि दो दिन पहले समान दर 7,200 है और अब बजार में 7,500 रुपए तक रेट जाएगा इसलिए उमीद की जा रही है कि सोयबीन के भाव किसानों को अच्छे मिल सकते हैं ब्यूरो रिपोर्ट मार्के टाइम स्टील फिर से आगया है कोरोना घर पर रहने में ही है सब की भलाई अब आपको मेडिकल स्टोर पर लंबी लाइन में नहीं लगना बिग ब्लिस लेकर आएगा दस मिनट में आपके घर पर दवाई बिग ब्लिस खुश्यों की अपनी दुकान